दोस्तों, आज हम बात करेंगे उन सभी जॉब सीकर्स के लिए जिनका सपना हो कि वो कनाडा जाकर काम कर सकें, कनाडा में जाकर के अच्छा खासा इनकम कर सकें, ठीक है। तो ये वीडियो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद साबित होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जीटीएस प्रोग्राम का, यानी कि global talent stream. आप नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि global talent stream, इसका मतलब ये है कि दुनिया भर का किसी भी कंट्री से जिनके पास अच्छा खासा नॉलेज हो, स्किल्स हो, एबिलिटी हो काम करने का, वो कनाडा में आ सकते हैं, कनाडा में काम कर सकते हैं, अच्छा खासा इनकम भी कर सकते हैं। क्या है ग्लोबल टैलेंट स्कीम, कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, कितना दिन का प्रोसेस होता है, कितना रुपया खर्चा हो सकता है, इन तमाम चीज़ों के बारे में आज हम विस्तार से जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और आज यही बताऊंगा मैं आपको कि global talent stream जो है दोस्तों, इसमें कितना सारे ऑक्यूपेशन लिस्ट हैं और कौन-कौन सा ऑक्यूपेशन लिस्ट वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपका भी इच्छा हो कनाडा जाके जॉब करने का, कनाडा में जाके बहुत पैसा कमाने का, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि मैं वीडियो का किसी भी क्षण में मैं आप बताऊंगा आपको कि कौन-कौन सा पोजीशंस, कौन-कौन सा ऑक्यूपेशंस, ठीक है, आप किस टाइप का आपका प्रोफेशन है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और क्या सैलरी कमा सकते हैं, मैं तमाम चीजों के बारे में विस्तार से बताऊं। नमस्कार, मैं हूं Ashok Kumar Sahu, करियर कोच, और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा channel Lavanya global career planner YouTube पर। अगर आप पहले बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें, क्योंकि इसी तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं हर दिन लेके आता हूं आप लोगों के लिए, क्योंकि ये आपका करियर का सवाल है। दोस्तों शुरू करते हैं। जीटीएस यानी global talent stream एक टेम्पररी फॉरेन वर्कर प्रोग्राम है दोस्तों, जहां पर जो भी टैलेंटेड बंदे हैं दुनिया का किसी भी कोने में बिलोंग करते हैं, वो कनाडा जाकर के इस प्रोग्राम के माध्यम से दो हफ्ते के अंदर वीजा ले सकते हैं। जी हाँ, ज्यादा समय नहीं लगेगा इसमें, ठीक है ना। तो इसमें आपको कोई इंग्लिश टेस्ट देना है और ना ही इसमें लीमिया का कोई झंझट है दोस्तों, क्योंकि लीमिया का आप जानते हैं प्रोग्राम सात आठ महीने से ज़्यादा लग जाता है उसका प्रोसेस। अगर आप आइल्स का एग्जाम देते हैं तो दोस्तों उससे प्रोसेस ही डेढ़ दो महीने लग जाता है, ठीक है। तो इसका झंझट से आप बाहर, और, और इसके माध्यम से अगर आप जाना चाहते हैं कनाडा, तो भाई दो हफ्ते के अंदर आपको वीजा मिलने वाला है। तो दोस्तों चलिए इन डेप्थ में जानते हैं, ठीक है। global talent stream जो है दोस्तों, इसमें हाईली स्किल्ड वालों को लिया जाता है। अगर आप भी हाई स्किल प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं तो दोस्तों इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें होता यह है कि कनाडा का जो भी रिक्रूटर हैं, जो कंपनीज हैं, जो स्टाफ लेना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा मददगार होता है। इसलिए क्योंकि देखिए, अगर आप एग्जाम्पल आप इंडिया से हैं, जॉब अप्लाई करते हैं, तो यहाँ से आपको जॉब अप्लाई करने के बाद आपका work permit आने में डेढ़ से दो महीना, समटाइम तीन महीने का समय लग जाता है, और उतना समय वहां पर एम्प्लॉयर के पास नहीं रहता है। उनको क्या चाहिए भाई, कोई रेडिली अवेलेबल होना चाहिए, कहां पर, कनाडा में, ठीक है, ताकि वो तुरंत उनको रिक्रूट कर ले। लेकिन इतना भी आसान नहीं है कि कोई वहां रेडिली अवेलेबल हो, ठीक है। वहां तो भैया वर्कर्स का क्राइसिस चलता है, वहां वर्कर मिलता नहीं है, तो कहाँ से कोई बंदा वहां पर अवेलेबल रहेगा तो तुरंत ले लेगा जॉब के लिए, ठीक है। तो इसीलिए आईआरसीसी ने इस पद्धति को इतना सरल कर दिया है कि भाई कोई भी अगर global talent stream के माध्यम से जाएगा तो उनका दो सप्ताह के अंदर एक बार जैसे आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाता है उसके दो हफ्ते के बाद आपको वीजा अप्रूवल मिल जाता है। और इसीलिए भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं, ज़्यादा तामझाम नहीं है, क्योंकि इसमें नो आइल्स, ठीक है, आइल्स जरूरत नहीं है, ना ही इसमें कोई लीमा का प्रॉब्लम है और ना ही आपको कोई फंड दिखाना पड़ेगा, ठीक है, इसमें फंड की भी कोई जरूरत नहीं है। तो ये दोनों के लिए आसान हो जाता है, एम्प्लॉयर और जॉब सीकर्स के लिए, ठीक है। एम्प्लॉयर को अपना रिक्वायरमेंट के हिसाब से स्टाफ मिल जाता है और स्टाफ को अपना टैलेंट के हिसाब से वीजा मिल जाता है कि नहीं। तो अगर आपके पास भी ऐसे ही कोई टैलेंट है दोस्तों, तो आप, मैं टैलेंट का नाम बताऊंगा कि कौन कौन सा टैलेंट चाहिए आपको। उसमें दो कैटेगरी है, ठीक है, आगे बता रहा हूं मैं। तो अगर आप उस कैटेगरी में आते हैं तो आपको अप्लाई कर ही लेना चाहिए। तो आगे बताता हूं मैं, जीटीएस में जो दो कैटेगरी हैं, कैटेगरी ए और कैटेगरी बी, ठीक है। कैटेगरी ए क्या है और कैटेगरी बी क्या है आपको जानना ही चाहिए, तभी तो आप अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो कैटेगरी ए के बारे में बताएं तो दोस्तों ये हाईली स्किल्ड जॉब है, हाईली स्किल्ड, ठीक है। एग्जाम्पल जैसे बता दूं मैं अभी, कोई कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है, अगर वो अप्लाई करता है तो नहीं जी, उसके इसमें नहीं होगा, क्योंकि इसका जो सैलरी है दोस्तों वो मिनिमम अस्सी हजार कैनेडियन डॉलर रहता है, ठीक है। और इसका जो एजुकेशन है वो मिनिमम आपका होना चाहिए मास्टर डिग्री। आप जिस भी सेक्टर में काम करते हैं, जिस भी सेक्टर में आपका एक्सपीरियंस है, उसमें आपको इसे मास्टर करना है, ओके। आपका इसमें मिनिमम पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। आप जिस भी फील्ड में जा रहे हैं, जिस भी कैटेगरी में आप अप्लाई कर रहे हैं, उसमें आपको पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो समझ सकते हैं कितना ज़्यादा इसमें फिल्ट्रेशन होता है। आपको बता दूं, इसका जो वैकेंसीज है दोस्तों वो शायद पाँच छः होता है पूरा कनाडा भर में, ठीक है। लेकिन हाँ, बहुत लोग इसमें अप्लाई करते हैं, ओके। और ये हर दो दिन तीन दिन में बता रहा हूं मैं, चार पांच वैकेंसीज रहता ही रहता है, और जो अच्छा टैलेंटेड है उसको ये जॉब मिल भी जाता है। अब बात करते हैं कैटेगरी बी। जी हाँ, ये कैटेगरी बी आपका काम के लायक है, ठीक है। कैटेगरी ये तो बहुत ही कम लोग मिलते हैं उसके उस क्राइटेरिया में, लेकिन बात करें क्राइटेरिया बी का, ठीक है, कैटेगरी बी का, तो इसमें डेफिनेटली आपका प्रोफाइल शॉर्टलिस्ट हो सकता है। जैसे कि इस कैटेगरी में पहले गवर्नमेंट ने ओनली 12 ऑक्यूपेशन लिस्ट को शामिल किया था, लेकिन अब उसको 17 कर दिया गया है। क्या क्या वो लिस्ट है मैं आगे आपको बता रहा हूं, और ये बताने के बाद मैं ये बताऊंगा भाई इसमें अप्लाई करने के लिए आपको खर्चा कितना लगने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर ये देख सकते हैं आप, 17 occupations are now eligible under global talent stream. So friends, जैसे मैंने आपको बताया कि ये 17 ऑक्यूपेशन लिस्ट जो है, पहले ये 12 था और अभी इसमें 5 नया ऑक्यूपेशन लिस्ट जुड़ गया है। अब देख सकते हैं 17 occupations are now eligible under global talent stream and uh, 5 new occupations added to the existing a list of 12 occupations eligible for global talent stream. Check out full list and eligibility. तो हम नीचे देखेंगे Employment and Social Development of Canada ESDC updated the list of occupations eligible for work permit under global talent stream. ESDC जो है ये अभी ऐड किया हुआ है 5 न्यू ऑक्यूपेशंस, नीचे हम देखेंगे कौन कौन सा है, ठीक है। और देख सकते हैं आप GTS is quickest route to get a work permit. ये जीटीएस जो प्रोग्राम है दोस्तों, इस प्रोग्राम के माध्यम से आप आसानी से कनाडा का वीजा ले सकते हैं। For eligible candidates who are willing to come to Canada and have a job offer from Canadian employer, ठीक है, बहुत आसानी से आपको कनाडा में वीजा मिल जाता है। Furthermore, IRCC commits to process GTS work permits within only 2 weeks after applications is received. जैसे ही IRCC ने प्रॉमिस किया है, ठीक है, कि जैसे ही आपका GTS work permit के तहत अगर आपको जॉब मिलता है तो आपको 2 हफ्ते के अंदर वीजा मिल जाएगा। So if you have experience and talent in this occupation list, then you should start exploring to find a job and apply for a work permit under GTS. ठीक है, देखते हैं कौन कौन सा लिस्ट है दोस्तों। ये अभी नया अपडेटेड हुआ है। Computer and information system managers, ठीक है, सिविल इंजीनियर, यहां देखिए एलिजिबल एनओसी कोड्स, एक कोड आपको डालना पड़ेगा, ठीक है। देखिए civil engineers, electrical and electronics engineers, mining engineers, aerospace engineers, computer engineer except software engineers and designers, mathematician and statistician, position for actuaries and related occupations are excluded from this subject. Information system analyst and consultants, इसमें आप देख सकते हैं data scientist, cyber security specialist, business system specialist, information system specialist, web designers, ठीक है। इसके अलावा देख सकते हैं database analyst and data administrator, जिसमें डेटा साइंटिस्ट है, database analyst and data administrators भी इसमें शामिल है। सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स एंड डिजाइनर्स, जिसमें सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स एंड डिजाइनर्स हैं, डेटा साइंटिस्ट भी इसमें शामिल हैं। Computer programmers and interactive media developers, जो computer system and developers and programmers हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स एंड प्रोग्रामर्स हैं, web developers and web programmers हैं। नेक्स्ट दोस्तों वेब डिजाइनर्स एंड डेवलपर्स, ठीक है, web designers, web developers and programmers. इसके अलावा है electrical and electronics engineering technologist and technicians, ठीक है, computer network technicians, NOC 221 occupation list में जो आया था, computer network and web technicians, information system testing technicians, producer, technical, creative and artistic director and project manager, visual effect and video game.
नेक्स्ट दोस्तों डिजिटल मीडिया डिजाइनर्स। तो दोस्तों अब बात करते हैं खर्चा कितना होगा ये जॉब में अप्लाई करने के लिए। तो इस जॉब का जो प्रोसेसिंग चार्ज होता है वो 1000 कैनेडियन डॉलर होता है और ये जो खर्चा है ये एम्प्लॉयर को पे करना होता है, ना कि आपको। आपको एक रुपया भी खर्चा नहीं होता दोस्तों। आप ये मत सोचिए कि हम एक बार वहाँ चले जाएंगे तो क्या हमसे हमारा जो एम्प्लॉयर है वो रिकवर करेगा अमाउंट को, तो बिल्कुल नहीं। आपसे कोई भी प्रकार का पैसा नहीं मांगा जाएगा, ना ही आपका एम्प्लॉयर आपसे कोई रिकवरी पूछेगा। ठीक है, आशा करता हूं आज के वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा कि जीटीएस प्रोग्राम किसके लिए बना है और कौन इसमें अप्लाई कर सकता है। अगर आप भी इस कैटेगरी में शामिल हैं, अगर आप भी अप्लाई करना चाहते हैं तो यार तो आप अपना कंप्यूटर निकालो, अपना प्रोफाइल बनाओ, प्रोफाइल करके अप्लाई करो और आराम से जाके कनाडा में जॉब करो। So thank you so much for watching. मिलते हैं इसी तरह एक नए वीडियो में नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दी इजाजत। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।